जानवरों में भी इमोशन्स होते हैं जैसे कि यहाँ पर एक काउ को ट्रक से दूसरी जगह ले जाया जा रहा था और वही उस ट्रक के पीछे ये बुल दोड़ते हुए दिखाई दे रहा है जो अपने पार्टनर को दूर जाने से रोक रहा है ओनर ने देखा कि इस बुल को अपने पार्टनर का जाना पसंद नहीं आ रहा तब ओनर ने इन दोनों को फिर से एक साथ बिलाया और उन्हें शेल्टर के हवाले कर दिया जो की काफी अच्छी बात है अब जरा इस बिल्ली को देखे जिसे पता नहीं किसने अंडर टेकर के बाल पहना दिये है जिस वजह से ये बिचारी बिल्ली की सूसू निकल गई जो यही कह रही होगी कि यार ये कैसा अजीबों करीब राक्षस है जो मेरी ही धुलाई करने के लिए आ रहा है बोट पर खड़े हुए कुछ डोग यहां पे आ रहे थे कि एक मकरमच उनकी बोट की तरफ ही आ रहा था मकर ये लोग वहां से भागने के बजाए वही रुक रहे है और मकरमच को ये लोग देखने लगे जिसके कुछ सेकेंड बाद ये मकरमच भाई बोट पर चड़ने की कोशिश करता है इन्हें लोगों को लगा कि बोट पर ये मकरमच कुछ नहीं कर पाएगा बगर इस मकरमच ने इनकी इस गलत फेहमी को दूर कर दिया यहां पर ये ममा हैंस्टर मजे से इस रोलर के साथ खेलने में विजी थी जो इस रोलर पर भाग रही थी वगर तभी इसने अपने बेबीस में से एक को उठाया और इस रोलर पर रखकर उसे भी भागने की ट्रेनिंग देने लगी जिस वजह से बिचारा ये बेबी हैंस्टर रोलर पर गोल गोल चकर खाने लगा यही नहीं ये कारनामा देखकर सभी बेबीस डर के महौल में बैठे हुए है अब यहाँ पर एक बिल्ली बड़े अराम से खड़ी हुई है जिसके बाजू में एक चूहा भी बैठा हुआ है जिसे बिल्ली ने सिर्फ एक पपी दे दी और वहाँ से वो चली गई जिसके बाद चूहे की हरकत को तो देखिए आप जो शायद यही कहने की कोशिश कर रहा है कि यार इस बिल्ली ने मुझे ऐसे कैसे छोड़ दिया मेरे साथ तो अन्याय हो गया दोस्तों यदि आपको हबार यह वीडियो पसंद आए तब आप हबारे इसे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक जरूर कर दे क्योंकि हमें यह वीडियो बनाने में काफी महनत लगती है धन्यवाद